आज की डेट में ये best water purifier है। ये आरओ नहीं है, ये Gravity-Based Water Purifier है। और मैं इसे बेस्ट क्यों कह रहा हूं, आप यहां पे दो water purifier देख रहे हैं, एक बड़ा वाला जिसे मैंने आज ही अनबॉक्स किया है, इस वीडियो में Unboxing भी करूंगा, इंस्टॉलेशन भी बताऊंगा, और छोटा वाला। छोटे वाले को मैं दो साल से यूज कर रहा हूं। छोटा वाला दस लीटर का है और बड़ा वाला बाईस लीटर का है। Unboxing करते हैं, इंस्टॉलेशन करते हैं और सारी जरूरी बातों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। इसे मैंने खरीदा है पच्चीस सौ रुपए का। इसका जो प्राइस है वो सौ रुपए ऊपर नीचे होता रहता है, फ्लक्चुएशन रहती है प्राइस में। बेस्ट बाय लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं देने वाला हूं, आप चेकआउट कर सकते हैं। मेन बॉक्स ये है, फटाफट से इसका सारा सामान निकाल लेते हैं। मैं सामान आपको एक एक करके तब दिखाऊंगा जब मैं इसका इंस्टॉलेशन करने वाला हूं। फिलहाल में मैं आपको एक झलक यहां पे दिखा देता हूं। साथ ही में इसमें वारंटी कार्ड भी आपको इसके अंदर ही देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहां पे आपको कैप और यहां पे किट मिलती है जिसमें इसकी कार्ट्रिज है, यूएफ मेम्ब्रेन है, तो वो सब अब हम इंस्टॉल करेंगे। वॉल माउंटिंग का ऑप्शन भी इसमें मिलता है। तो ये सामान हमने अनपैक कर दिया है, इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करते हैं, सारी ज़रूरी बातें भी यहीं पे कर लेते हैं, क्योंकि जैसा मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि एक छोटा वाला जो मैंने आपको दिखाया था उसे मैं दो साल से यूज़ कर रहा हूं, कैसा एक्सपीरियंस है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे हमको एक किट मिलती है, इस किट के अंदर में हमको कुछ मेन चीज़ें मिलती हैं जो हमें इंस्टॉल करनी है। सबसे पहले हमें जो इसका टैप है वो लगाना है। टैप को कैसे लगाना है, काफ़ी ईजी सा प्रोसेस है, तो इसको आपको खुद ही इंस्टॉल करना होगा, कंपनी से कोई इंस्टॉल करने नहीं आएगा अनटिल एंड अनलेस आप कंपनी से इसे डायरेक्ट ऑर्डर करते हैं। मैंने जो दो साल पहले लगाया था वो मैंने कंपनी से ही ऑर्डर किया था, वो दस लीटर का है और वो मुझे सत्रह सौ रुपये के आसपास पड़ा था। ये बाईस लीटर का है, ये पच्चीस छब्बीस सौ रुपये के आसपास आपको पड़ेगा। मैंने पच्चीस सौ का लिया है, प्राइस ऊपर नीचे थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होता है। तो इंस्टॉलेशन में सबसे पहले जो है हम इसका टैप लगाएंगे। टैप को लगाना बहुत आसान है। टैप के साथ में दो वॉशर मिलते हैं, एक को मैंने आगे की तरफ लगाया और एक को मैंने पीछे की तरफ में इंस्टॉल कर दिया है। इसके बाद में जो है इसको हमें टाइट करना है और हाथों से ही ये टाइट हो जाएगा, आपको किसी भी टूल की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं टैप को इंस्टॉल कर लेता हूँ। टैप के नीचे एक टैप की कैप भी है, इसको आप लगा सकते हैं ताकि इसमें कोई भी मॉस्किटो वगैरह एंटर ना हो। जब भी आपका प्यूरीफायर यूज में नहीं है आप इसको इस तरह से लगा के रख सकते हैं और यूज करने के टाइम पे इसको आप हटा सकते हैं। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है, पुराने वाले में भी था, इस वाले में भी है। वॉल माउंटिंग के लिए साथ में आपको वॉल प्लग और स्क्रूज मिलते हैं और पीछे की तरफ में आपको दो होल्स मिल जाते हैं। तो वॉल माउंटिंग आप इसको करना चाहें तो कर सकते हैं, बट मैं रिकमेंड यही करूंगा कि आप इसको टेबल पे यूज कीजिए या स्लैब वगैरह पे किचन में आप यूज करने वाले हैं तो वहां पे आप इसको यूज कर सकते हैं। ये है इसकी यूएफ मेम्ब्रेन, इसको अब इंस्टॉल करना है और साथ ही में ना यूएफ मेम्ब्रेन को क्लीन भी करना पड़ता है। अब इसकी कार्ट्रेज या यूएफ मेम्ब्रेन कब कब चेंज करनी चाहिए तो कंपनी रिकमेंड करती है साल में एक बार इसको चेंज कर दो, हालांकि पानी इसमें नहीं रुकता। साथ में एक सिरिंज दे रखी है, यूएफ मेम्ब्रेन में ही ये काम आएगी। यूएफ मेम्ब्रेन को कैसे क्लीन करते हैं वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। सिरिंज में आपको पानी भरना है और यूएफ मेम्ब्रेन में इस तरीके से आपको वो पानी जो है ऊपर की तरफ से सिरिंज से प्रेस करना है। अभी ये खाली है तो एक बार में पानी यहां से नहीं निकलेगा।
समय के साथ में क्या है ना, ब्लॉक ब्लॉक हो जाती है, पानी का फ्लो स्लो हो जाता है, तो इस तरीके से आपने ऊपर जो है सीरिंज लगानी है, सीरिंज में पानी भरना है और नीचे से पानी बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसकी यूएफ मेम्ब्रेन को क्लीन कर सकते हैं और यूएफ मेम्ब्रेन आप एक साल में एक बार इसकी किट को चेंज कर सकते हैं। जो ऊपर वाला टैंक है उसमें आपको यूएफ मेम्ब्रेन लगाने के लिए एक स्लॉट दे रखा है और यूएफ मेम्ब्रेन को लगाना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आसान है। आपको सिर्फ यूएफ मेम्ब्रेन को इसके अंदर पुश करना है। मैं आपको लगा के बताता हूँ। नीचे वाले टैंक में हमें सिर्फ टैप लगाना है और ऊपर वाले टैंक में हमको ये यूएफ मेम्ब्रेन सबसे पहले इस तरीके से लगानी है। यहाँ पे देखिए इसको लगा के पुश कर देना है। मैं लगा के दिखा रहा हूँ आपको। बस इतना सा काम करना है, कोई लॉक वॉक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये अपने आप ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगी। तो ये हमारा काम जो है पहला इंस्टॉलेशन का हो चुका है। एक काम आप जरूर करना, जब भी फर्स्ट टाइम इसको यूज करते हो उसको धो के ही यूज करना, धो जरूर लेना। अब ये प्लास्टिक का ऊपर ये कैप लगाना है, इसको लगाने के बाद में जो ऊपर वाला टैंक है उसको इसके ऊपर आपने ईजिली इस तरीके से रख देना है और आपका फर्स्ट इंस्टॉलेशन स्टेप जो है वो कंप्लीट हो गया। अब हमें ऊपर वाली जो कार्ट्रिज है जिसमें एक्टिवेटेड कार्बन होता है, सेडिमेंट फिल्टर्स होते हैं, उसको लगाना है। सेडिमेंट फिल्टर्स में पहले से लगे हुए हैं, दो एक्स्ट्रा आपको मिलते हैं। वक्त के साथ में जब वो गंदे हो जाएंगे, वैसे वो पानी से साफ हो जाते हैं, लेकिन उसको आप चार पाँच महीने के बाद चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, दो सेडिमेंट फिल्टर इसमें पहले से लगे हुए हैं। ये जो ऊपर वाला एरिया है इसको इस तरीके से आपने रोटेट करना है, मैं करके बता रहा हूँ आपको। ये यहाँ से आप जैसे ही रोटेट करेंगे तो उसके बाद में जो ये फिल्टर्स लगे हुए हैं इसको आप इजीली यहाँ से निकाल के चेंज कर सकते हैं या फिर वॉश कर सकते हैं। तो ये जो आपने आवाज़ सुनी है ये इसके अंदर जो एक्टिवेटेड कार्बन है उसकी आवाज़ है। नीचे की तरफ में एक स्टिकर लगा है, इस स्टिकर को यहाँ पे सबसे पहले निकाल देते हैं। और मैं आपको बता दूं, फर्स्ट टाइम जब आप इसमें पानी डालेंगे तो ये जो कार्बन है इसमें से काला पानी निकलता है, तो वो पानी आप फेंक देना, उसके बाद में आप दोबारा पानी फिल करना और उसके बाद में ही यूज़ करना। ये ऊपर वाला कैप है, इसमें ये आपने जो कार्ट्रिज है इसको इस तरीके से लगा देना है जिसमें एक्टिवेटेड कार्बन है। इसको लगाने के बाद में इसको ऊपर वाले कवर पे आपको जो है फिक्स कर देना है इस तरीके से, और आपका फिल्टर अब रेडी टू यूज हो चुका है। और लास्ट में आपको जो इसकी कैप मिलती है उसको इसके ऊपर की तरफ में लगा के इसे बंद कर दीजिए। अब ये बेस्ट क्यों है वो मैं आपको बताता हूं। देखिए जो छोटा वाला फिल्टर है उसका कलर आप देख सकते हैं काफी ज्यादा फेड हो चुका है, पीला पड़ चुका है, समय के साथ में हो ही जाता है। उसको मैं दो साल से यूज कर रहा हूं। मेन बात यह है कि ये केंट के जो वाटर प्यूरिफायर्स है ना, इसके पार्ट्स मार्केट में भी इजीली मिल जाते हैं, ऑनलाइन तो मिल ही जाते हैं, मार्केट में भी इजीली मिल जाते हैं। बाकी आप बड़ा वाला यूज करें या छोटा वाला, दोनों में सेम पार्ट्स लगते हैं, तो ये भी एक अच्छी बात है। छोटे वाले के साथ एक्सपीरियंस मेरा बढ़िया है। अगर आपके टैप वाटर, क्योंकि टैंकी में मिट्टी विट्टी हो जाती है, टैप वाटर में मिट्टी आती है, तो उसको ये अच्छी तरीके से फिल्टर कर देता है। आरओ के साथ मैं कंपेयर नहीं कर रहा हूं मैं इसको। आरओ लेना है तो फिर आप आरओ ही लेना। अगर आपके एरिया में पानी का टीडीएस लेवल ठीक है और पानी में थोड़ी बहुत इंप्योरिटीज तो होती हैं और गंदा रहता है, तो उस पानी को फिल्टर करने का काम ये अच्छी तरीके से कर देता है। छोटा वाला तब लेना जब आपको एक या दो लोगों के लिए चाहिए, जैसा कि मैं अपने ऑफिस में रखता हूं।
बड़ा वाला फैमिली के लिए सही है, चार से पांच लोगों की फैमिली के लिए सही है। छोटा वाला दस लीटर का है, बड़ा वाला बाईस लीटर का है। दोनों के ही लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। इंस्टॉलेशन मैंने आपको पूरी तरीके से बता दिया है। कोई सवाल है तो कमेंट करना। अगले वीडियो में दिखाऊंगा कुछ और नए गैजेट्स।